तो इस क्वेस्टन में इसमें हमको निकालना है यह सेमी सरकुलर ट्यूब दिख रहा है इसके उपर के हाफ को हमने काटके फेक दिया और नीचे के हाफ में जो बिल्कुल थिन है उसमें करेंट आई फ्लो करा दिया टोटल करेंट आई है इसमें कहीं पर भी एक छोटा सा सेग्मेंट करेंगे ऐसे के छोटा सेग्मेंट कर लिया इस सेग्मेंट की थिकने सो गई फीता तो इसमें करेंट है वो करेंट का वृ दिया है नहीं हो घ्र monit कर सकते हैं उसका फ mü करेंट के हिसाब से MAKनलों निकालना हो करेंट के डिरिक्षं की हिसाब से इस पर्पेंडिकुलर लाइन के पर्पेंडिकुलर होता है तो इन दोनों के पेर का मैगनेटिक फिल्ड यहां पर बीबी कैलकुलेट तुरंत हो जाएगा क्योंकि इसका फॉर्मला ऑल्रेडी हमने पड़ा हुआ है कि अगर वायर हो और उनमें करेंट का डिरेक्शन सेम हो औ अगर मैगनेटिक फिल्ड मिकालना हो तो मैगनेटिक फिल्ड का फॉर्मला मू नॉट आई एच अपॉन आई ए स्कुएर प्लस एच स्कुएर हो जाएगा ऐसे ही यहां पे अगर आर वेडियस का यह पॉइंट है तो यह आर है तो यहां पे आर साइन थीटा और मागनेटिक फिल्ड दू-दी आई की मजहें से मुझेंगे दू-डोट आई एच अपाण अड़्ट अपॉर्म एस स्कुएर प्लस पेश्च स्कुएर विचिस आर स्कोरा स्कुर्ण कीता प्लस ऑस्कुर्ण कॉस्कूर्ट थीटा हो जाएगा यह हमारा मैगनेटिक फिल्ल इन्टू स्मॉल सेगमेंट का लेंद्ध विचिज़ दी थीटा वी यहां पर लिख देंगे यह लिख सब्सक्राइब का इंट्डीजेशन करेंगे तो पूरा सरकल इंटेग्रेशन नहीं करना चाहिए कि पूरा सरकल इंटेग्रेशन में करेंगे क्योंकि दो लोगों का मिला के एक फील्ड का वाल्यू इंटेग्रेट करेंगे इसलिए करेंगे तो यहां पर लिख देते हैं अंसर आगिया म्यू नौट आई कि इंटू पाई स्क्वेर आर कि यह हमारा अंसर है यह जहीं में आ चुका है सवाल कि इसी में और बदलता हूं अगर माल लिजिए मेरे पास पूरा पाइप होता है कि और पूरे पाइप में करेंट आई होता है से करेंट आई उसके सर्फिस के अलांग यूनिफर्म ने चल रहा पूरे पाइप में तो इस पूरे पाइप की वज़े से नेट मैगनेटिक फील्ड से इंटर पर जीरो आने वाला है फिर वेने क्या कर दिया ऐसा बोला कि पू अग्टिंग करेंट बॉन फेट सेक्शन था इसका अब इसका आधा पूछते पर पिछना वालाई यह अंसान लिए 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 फिर्ट सेक्शन का मैगनेटिक फिल्ड पूछा है सेंटर पे यहां सेंटर पे पूछा है लेकिन वन फॉर्थ सेक्षन का इतने पाट का मैगनेटिक फिल्ड बताओ जड़ा बताओ अंसर क्या होगा लेकिन वह सेमी सरकल का था अब हमने पूछा है वन फेर्थ सरकल का भी आदा तो झाली मिवने वह अपाइल सेंटर प्राट प्राट आदा के करी आदर अनने पालेकिन वह सेज bitches अत्म05 वह चाहँ से तो झाल झाल कि देनों ग्यांस रहा है अगर सेवी सरकल का ही रिजल्ट पूच्छा जाता इस बार सेवी सरकल का करेंट आई ड़ी टू हो जाता क्योंकि पूरा करेंट आई फिल पाइप का है अगर सेवी सरकल का पहने के हिसाब से देखें तो मैगनेटिक फिल्ड मियू नॉट आई बाइटू अपाउन पाई स्क्वेर आर यह सेवी सरकल का गया अगर एक वाटर सरकल का मैगनेटिक फिल्ड निकालेंगे तो वह उसके एंगल भाइस सेक्टर का पर्पेंडिकुलर बन जाएगा और दूसरे इस सेक्टर का पर्पेंडिकुलर हो जाएगा क्योंकि फार्टी फाइव डिग्री पर यह उसलिए है इस दिए मैगनेटिक फिल्ड टू यह ऌटर सरकल किeten तो सेनी सटल का मैगनेटिक फिल्ड दो कोर्टर सरकल का है तो net magnetic field येने Cb circle का field दोनों के field का resultant बनेगा लेकिन दोनों के field का value एडमी हो रहा है और डोनों का resultant निकालना पड़ रहा है which is b और b के बीच में 90 degree बन रहा है तो root to b हो जाएगा सेवी सरकल का फील हमको पता है म्यू नौट आई बाई टू अपाउन पाई स्कूर आर और इसको हम रूट टू बी के इक्वल कर देंगे तो एक सेवी सरकल का मैगनेटिक फील्ड आ जाएगा मू नौट आई बाई पू रूट टू पाई स्कूर आर प्रदिमाग लगा भी कि अभी मुझे पता चलिए कि सेवी सरकल का मागनेटिक फील्ड होता है पूरे सरकल का अगर करेंट आई है तो इस सरकल में दो सेवी सरकल तो एक सेवी सरकल का करेंट आई बाई तू हो जाएगा में दो हमने एक सफारी हका मागनेटिक विल्ट निकाल लिए उसमें उसमें बोकि यह मैगनेटिक सेय मी सब्सक्राइब उस सेली सबस्क्राइब फिल्शी को ऑपकर सब्सक्राइब तो यह बनाएगा और दूसरा को सरकल अपने पर्पेंडिकुलर में इसे बनाएगा इंगल के पर्पेंडिकुलर क्योंकि करेंट अंदर की तरफ जा रहा है तो थम अंदर रखेंगे हाथ घुमाएंगे तो इधर पला रखेंगे हाथ घुमाएंगे तो थम भी जरा जाएगा तो बन गएक इधर बन गया इनके बीच में 90 डिग्री आगे क्वाटर सरकल है इसलिए इसलिए मैगनेटिक फिल्ड हो गया लेकिन यह रिजल्टेंट वाला को इस स्किट के सामने यहां अपर मैगनेटिक फिल्ड निकालने का कुउश्टन किया भी सवाल में वह यह था यह एक वायर और पैरल में देडिया इस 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 यह पॉइंट से पास होता वह इस वायर में भी करेंट आई है इसके लिए लगा सकते भी का वाली दोड़ों की वज़े से बीच में मैगनेटिक फील्ड का फॉर्मला डीबी अभी-अभी किया मू नॉट आई एच अपॉन पाइए स्क्वेर प्लस एच स्क्वेर अब बियाई की जागे लिख देंगे आई बाई टुए इंटु दी एक्स एच मू नॉट इस स्क्वेर प्लस एच स्क्वेर पाइच मू नॉट आई एच अपॉन टॉट आई एच और इसका इंटिग्रेशन हो गया वन बाई एच एन इनवर्स एक्स बाई एच क्योंकि दो के मिलाके मैगनेटिक फिल्ड बीच मे निकाल दिया इसलिए एकी साइड इंटिग्रेशन करना पड़ेगा तो जीरो टू एंटिग्रेशन करेंगे जीरो पे टाइन वर्स का वाल्यू जीरो हो जाएगा एक्स की जगे वाजाएगा तो आंसर आगिया मियू नॉट आई बाई यह तो हुआ नागिनेटिक फिल्ड का अंसर और इस मेगनेटिक फिल्ड में एक वायर रखा मैगनेटिक फिल्ड ऐसे चल रहा होगा स्ट्रिप के पर्मेल में और करेंट इदर जा रहा है डियल क्रॉस भी कर देंगे तो फोर्स तो अट्राक्टिव हो जाएगा करेंट सेम दरिक्ष्यन फोर्स नीचे गी था माट्राक्टिव तो फोर्स का अंसर आजएगा इवल बी यूनिट लेंट के लिए लेना है क्या और यूनिट लेंट लिखा हुआ है इसलिए एल की जाएगा वन लग देंगे आई सेब आंसर एक आई और मल्टिप्लाइब हो जाएगा इसमें आई मल्टिप्लाइब और हो गया इस ट्रिप को चोटे-चोटे रॉड बनाके इंटिग्रेट नहीं कर सकते थे चोटे-चोटे रॉड बनाकी तो किया है इस इस लिया तो यह पूरा एक पतला रॉड ही तो हो गया अच्छा ऐसे बोल रहे हैं अच्छा एसे ऐसे ऐसे में तो बहुत ही दिक्कत आती क्योंकि हर जगह पर मेगनेटिक फिल्ड फिर अलग अलग दरेक्शन में आता और करेंट जो है वो इधर की तरफ फ्लो कर रहा है इधर तो इसमें करेंट का रिंग वायर यह वाला नहीं होके इधर ही देना पड़ता समझ गया तो क कुछ मज़ा आएगा नहीं है कि अधिक है कि अधिक फूर्स का हमने सिच्वेशन एक बार पाला कि चलो यह और कर लेते हैं यह चार्ज पर फूर्स लगाने वाला एक एक अग्जाम्पल और कर ले रहे तो यहां चार्ज ऑफ मास में इस प्रोजेक्टेट विद विलास्टी वी तुवर्स सेंटर ऑफ सिलेंट्रिकल बीजिन उनिफॉर्म मैगनेटिक विल भी फाइंड टाइम टेकन भाइचाज टू कम आउट अफ तर फील्ड यहां पर यह जो इसे सवाल कर रहे थे तो मैगनेटिक फिल्ड स्ट्रेट होता था इधर दक्का देते थे तो यहां से सेमी सर्कल बना के बार आजाता था याद आगया गया तो आप आधर सर्कल का टाइम लेकिन अभी इसमें एक सर्कुलर्ड विजिन है और सर्कल का रेडियस आर गिवन है यह और इसका वेलासिटी वी दिया है चार्ज क्यों है मास एम है यहां मैगनेटिक फिल्ड भी है तो इसको हमने ऐसे सेंटर की तरफ तक्का दिया ऐसे तो आप अगर मैगनेटिक फिल्ड को मल लीजे डाउन वर्ड ले वी क्रॉस भी करेंगे तो फोर्स ऐसे लगेगा और यह चार्ज पार्टिकल में कितनी दोर तक रहा अगा अगा निकलते आंसर आ जाएगा अगा तो थीटा निकालो आपको सरकल आपस में इंटरसेक्ट करते में दिग रहे हैं आपको अगर दूलों का रेडियस पता है कितना एंगल कि एक के सेंटर बनेगा कितना एंगल दूसरे के सेंटर या कितना यह जो कॉर्ड है कितना इंट्रसेक्ट में आ रहा है उसका वैल्यू निकाल रहा हुआ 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 है कि यहां पर नाइंटी है क्योंकि विलासिटी तो रेडियस के पर्पेंडिकॉलर होती तो यहां पैसे टेंजेंट ड्रॉक कर दिया और यहां बाहर निकलते समय भी टेंजेंट ड्रॉक कर दिया तो इसे बन गया बहुत इजी इधर भी नाइंटी डिग्री बन जाएगा इधर भी एंगल नाइंटी डिग्री बन जाएगा यह स्मॉल आर रेडियस हो जाएगा यह कैपिटल आर फिच इस तरेडियस ऑफ सर्कल सिलिंडर और यह स्मॉल आर रेडियस ऑफ पाथ स्मॉल आर का वैल्यू है एम वी बाए क्यूबी और यहां पर सर्कल का सेंटर बन रहा है तो यह वाला एंगल चाहिए अगर इस एंगल को अल्फा बोल देते हैं यह एंगल भी अल्फा हो जाना है तो अल्फा के साम यह राइप अंगल ट्रैंगल बन गया है यह कैपिटल आर यह स्मॉल आर तो एक इन मागनेटिक फील्ड इस तो अल्फा एम बाए क्यूबी तो अल्फा की जगे लिख दिया तैन इंवर्स आर बाए एम वी बाए क्यूबी एम बाए क्यूबी देख लोगी क्यूबी तो चारए क्यूबी देख लोगी तो अल्फा की झाल झाल इसमें वैसे तो question पूछा, velocity of the particle as a function of time, हम लोग position of the particle as a function of time का भी function बनाएंगे, position as a function of time, यह particle को जिसको हम Q charge वाला particle बोल रहे है, थोड़ी दियर के लिए पॉजिटिव चार्ज मान लेंगे, लिखा हुआ, particle of mass and charge Q is moving in a region where uniform constant electric field E i cap and B k cap are present. at time t equal to 0, particle is released from rest at origin. तो particle initially origin पर था और वहाँ से उसको release कर दिया. इनिशल विलास्टी पार्टिकल की 0, find velocity the particle at time t, you must express your answer in terms of this, this values. अब, particle initially यहाँ है. तो और initial velocity 0 है. तो initial point पर जो force लगेगा, वो किस direction में लगेगा? आप कहेंगे भई, velocity 0 होता है, तो magnetic force तो नहीं लगता. लेकिन electric force तो हमेशा लगता है. तो अगर मैं आपको पूछू कि at t equal to 0, particle का acceleration कितना होगा और किस तरफ होगा? बता सकते हो? इसको थोड़ा change कर देखे है, चलो मैं इसको न जे कैप ले रहा हूँ, क्योंकि फिर diagram मुझे थोड़ा और बैटर बनता दिखेगा. जे कैप ले लिए आप भी जे कैप ही लिख ले ना इसको जे कैप, आई कैप की जगे जे कैप लिख लिए, माल लो, तो acceleration y-axis के along आ जाएगा, QE by M, जे कैप, ठीक है ना, यह हमारा पहला पॉइंट है, जिसमें पार्टिकल इनिशली जब स्टार्ट हुआ, तो इसका acceleration y-axis की तरफ होगा, electric field y-axis में लो लिया है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि y-axis में लोना था, हम x में दूले सकते हैं, तो x में जाता है initial acceleration, लेकिन अब भी मालनों y-axis में electric field है, और magnetic field ऐसे outward है, outward, outward magnetic field है, क्योंकि वो ऐसे i-cross j करेंगे तो k बाहर की तरफ आएगा, तो outward magnetic field भी है, अब जैसे इस पार्टिकल को acceleration j-cap में मुनेगा, वैसे इसका velocity j-cap में गेन होने लगेगा, जैसे पार्टिकल उपर खिसकना चलो करेगा, तो v-cross b करेंगे तो थम राइट में आएगा यानिकी पार्टिकल पर राइट में magnetic force generate होना start करेगा, मतलब as soon as you release this particle, electric field will try to pull this particle on y-axis और जैसे y-axis में चले का magnetic force लगेगा, तो magnetic force अगर पार्टिकल को घुमाता है तो पार्टिकल का motion ऐसे हो जाएगा, फिर यहां पर पहुचने के बाद फिर से motion ऐसे हो जाएगा, इस path को हम प्यार से cycle idle path कहते हैं और यह contact point का motion है, जो रोल करता है और ग्राउंड अगर कोई पहिया ग्राउंड पर रोल करें तो इसका contact point ऐसे ही रस्ते पर चलता है, वह जमीन पर रहता है जैसे जैसे पहिया आगे चलता है वैसे वैसे contact point उपर उठता है, उपर उठके किसी maximum height 2R पर जाके और परिया जैसे इसे घुनता जाता है तो यह contact point है यह जमीन पर बैठा हुआ पॉइंट है, वह धीरे-धीरे उपर उठके यह वाले 2R height तक पहुचेगा और उसके बाद फिर धीरे-धीरे नीचे आएगा, क्योंकि जैसे जैसे परिया घुमाते जाओं यह point उपर जाएगा, उपर जागे maximum पहुचेगा फिर यह नीचे आएगा, तो आप बोलेगे यह ऐसे घुनके यहां पर पहुच जाएगा, यह distance को बोलते है, यह height को बोलते है, यह path को बोलते है, इसका टोटल डिस्टेंस होता है, तो यह जो इलेक्ट्रोन, चार्ज क्यों हमने बनाया, यह चार्ज हमेशा इसी तरह के path को repeat करता है, बार-बार चलता रहेगा, फिर इसके बाद ऐसे, साइकलोडल path है, लेकिन path तो है, इसमें xy का equation भी हमको बनाना पड़ रहा है, x as a function of time, y as a function of time, as well as velocity as a function of time, तो मैंने आपको दो method सिखाए, मतलब एक method सिखाए, एक method यह बताए कि अगर आपको कभी भी electric और magnetic field दो लोग किसी भी चार्ट के एक साथ आ जाए, तो आप जन्राल सॉल्म कर लो, जन्राल मतलब velocity का formula क्या लिख दो, vxi cap प्लस से, vyj cap magnetic field का जो formula दिया हुआ है, वही लिख लो, फिर आप इनको cross product करोगे, तो force आ जाएगा magnetic force, और एक electric force already है, दोने force को add करके निकालोगे तो net force आ जाएगा, और net force को mass से divide करोगे, तो net acceleration आ जाएगा, और उस acceleration के equations को solve करोगे, तो आपको path की equations मुलने लगेगे, ठीक है, यह एक तरीका है, जिससे बहुत आराम से question solve हो सकता है, यह solve example HCV में भी दिया ह हुआ है, तो उससे कर सकते हैं, अगर उससे करना चाहेंगे, तो हम उसको भी discuss कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको एक नया method सिखाता हूँ, उससे सवाल 2 second में solve हो जाएगा, मतलब कुछ कहना ही करना ही नहीं है, उसमें एकदम solve करक बाहर, सर, इसमें ग्राफ नीचे जा है, तब तो मतलब electric field का force तो हमेशा उपर ही रहेगा, और magnetic force का अगर हमेशा आई-cap में रहेगा, तब तो फिर हो, यहाँ जब पहुचेगा, तो magnetic force इधर लगेगा, यहाँ जब पहुचेगा, तो magnetic force इधर लगेगा, यहाँ जब पहुचेगा, तो magnetic force इधर लगेगा, समझ में आ रहा गया जिस समय पर देखोगे उस समय की विलासिटी के पर्पिंदिकुलर मैगनेटिक फॉर्स लगता है तो इसके साथ मतलब फॉर्स तो उसके साथ गुमता जाएगा तो वह वाई में भी लगेगा ऐसे पीछे भी लगेगा आगे भी लगेगा ठीक है क्या है कि यह से बन रहा है और प्रपिंदिकुलर ही आएगा इसका मतलब है मैगनेटिक फॉर्स हमेशा वेलासिटी के डायरेक्शन को चेंज करता रहेगा लेकिन जब यह वाई एक्सिस पर जल रहा होगा यहां तक यह तक उपर जा रहा है अब तक इलेक्ट्रिक फी डिरेक्शन में डिस्प्लेस होगा तो विलासिटी इंक्रीज होगी क्योंकि उपर पहुंचने पर यहां पर विलासिटी है और मैगनेटिक फॉर्स जादा है तो यह नीचे घुमाने लगेगा तो फिर धीरे-धीरे नीचे जब आ रहा है तो विलासिटी का मैगनेटीड कर लगेगा यहांने फॉर्स के डिरेक्शन में डिस्प्लेस हो रहा है तो वर्क बन नेगेटिव होगा यहां पॉस्ते मुस्ते विलासिटी वापस जीरो जाएगी फिर उसके बाद जैसे पाहले हुआ ता वैसा ही मोशन स्टार्ट हो जाएगा कि पार्टिकल ऐसा लगेगा से चोड़ने पर उपर जा रहा है तो नीचे आ रहा है यहां पर आके फिर सब्सक्राइब कि अधर मैंने आपको सिखाया कि अरे यह क्या यह तो आप ग्रेट ही नहीं है भाई लग रहा मीटिंग अभी वह जाएगी वापस जॉइन करना इसी पर ठीक है समझ गए बच्चों क्योंकि लग रहा है यह जो है मीटिंग आईडी इसको अपग्रेड नहीं किया गया है लल्लू बना दिया गया हमको यह तो फ्री वाला तो मेरे पास भी था आईडी वेगार में लिया मैंने ठीक है आगे बड़ते हैं तो मेथेड क्या है वो समझो एक बार मैंने आपको बताये कि यह सब मोम आया होती है कि इलेक्ट्रिक फील और मैगनेटिक फील यह चलने वाले के हिसाब से बन सकता है इसका मतलब है तब ही भी किसी मैगनेटिक फील्ड भी में अगर हम भागे आप जबर हर लुबिंग कि मैगनेटिक फील्ड नि दी उसको एक एकफ्रा एक फील्ड बंते दिखे घा जिसका फॉर्मला है वी मूविंग विडु वियो सिटे अप जर्वर्ड का विलास्टी वियों है वियों क्रना सकते आप को अब हमने क्या सोचा कि इस सवाल में एक एलक्ट्रिक फील्ड ऐसा है और एक मेगनेटिक फील्ड ऐसा आउटवर्ड है customs मेरे को नया इलेक्ट्रिक मैंने का सचा अगर हम लो करें। तो मान दिए ऐगो तो रिक निया इक्स्ट्राइलेक्टरिक फील्ड या लेक्टरिक फील्ड ये हमें दिखेगा क्योंकि हम भाग रहें un reminded k फील्ड में तो मैंने कहा अगर मैं नाइप व्हुला अगा व मीचे वाकि तौम्री कृएंघ तो थम नीचे यहनों मीचे की तरफ एक इलेक्रिक फिल्ड बनेगा जिसका वैल्यू है एक्स्ट्रा इलेक्रिक फिल्ड और उसका आंसर आएगा वियो त्रास भी अब त्रास प्रेड़क्ट है लेकिन हमने एंगल नाइंटी ले रखा है तो वियो इंटू बी आ जाएगा कि इस कि अगर हम समझ गई है तो लिए इस मौन ने कहीं पर पहने से 50 इलेक्रिक फिल्ड है और प्रपेंडिकिनल बिरेक्शन में में बढ़्टिक मौझद है तो मैंने ऐसा चूज किया कि मेरे विसाब से एक नवा इलेक्ट्रिक फिल्ड बना मैनस पचास का तो मेरे पचास का इनिशल इलेक्ट्रिक फिल्ड जो था अल्रेगी दुनिया में उसका वैल्यू इसक्टिम्ली कैंसल हो जाएगा तो हमने बोला अगर वी नॉट इंटू बी का गाल्यू उस एक्जिस्टिंग एक्ट्रिक फिल्ड एक के बराबर हो जाए तो मुझे किस वेलासिटी से भागना चाहिए जिससे कि यह वाला इलेक्ट्रिक फिल्ड गायब हो जाए तो तू पीप नोट इलेक्ट्रिक फिल्ड जीरो हमने विलासिटी चूज किया है इबाए बी क्या यह बात समझ गए अब आपको देल लाएं कि इसका मतलब है ऐसा अब्जर्वर जो इबाइब भी वेलासिटी से भागेगा इसी डिरेक्शन में भागेगे इधर क्यों उपर क्यों चल सकता अब उपर चलाओगे तो लगेगा तब तो और जादा ही हो जाए जिससे की जीरो हो जाए तो अब सिट्वेशन भगल गई हो दुनिया में किसी दुनिया में मैं अग्नेटिक फील्ड ऐसे आउटवर्ड पहने से ही है लेकिन नेक्ट एलेक्ट्रिक फील्ड जीरो हो चुका है तो अब बताइए अगर एलेक्ट्रिक फील्ड हो भी नहीं और और ऑरिजिन पे एक पार्टिकल इनीशली जिसको रस्ट से छोड़ा था अगर हम वी वेलासिटी से वी नॉट वेलासिटी जिसका वाल्यू एबाव भी से भागेंगे और फिर चार्ज को डेंगे लिए तो चार्ज के पास इनीशल ऐलासिटी हमें दिखेगा तो अब्सेंग के पास की तरफ दिखेगा हम चल रहें तो चार्ज की पास क्या यह बात समझ गया है कि हम पूरा सवाल किस रेफरेंस फ्रेम से सॉल्व कर रहे हैं अब अब जर्वर से पूछ रहे तो उस वह जर्वर कह रहा है हमको मैगनेटिक फिल्ट दिख रहा है क्यों कि आप में अगर एक चार्ज को इनिशल विलासिटी दिख रहे हैं तो और यह उसको वही वेलासिटी दिख रहे हैं जो इवाई भी हमको हमारे अब जर्वर को मिली हुए है कि अगर एक चार्ज को इनिशल विलासिटी दिख दिया जाएं और केंप तो क्या यह चार्ज कैसे में चलेगा बता सकते हैं तो आपने का बना असान है अगर किसी चार्ज को मैगनेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर इनिशन वेलासिटी वी से प्रिक्ड होगे तो वे एक सरकल में चलेगा और सरकल का इन्वी वाव क्योबी कुछ याद आया क्या कि अगर हम वी क्रॉसब्स बी करें तो फ्र्स इूपर की तरफ लगेगा इस में तो यहां कहीं सेंटर होगा और पार्टिकल हमें किस पाथ पर चलता दिखाई देगा इस अरे लगा सेंटर यहां अगया पार्टिकल मूव तेना सरकुलर पाथ तब इसका रेडियस निकाल रहे तो रेडियस पाथ अब्जर्वड पात मतलब सरकल अब्जर्वड बाइड अब्जर्वर इस एंवी बाइड क्यूबी एंवी बाइड क्यूबी अब यह रेडियस आ गया लेकिन यह याद रखने यह उस आगे भाग रहा है तो आपके से सोचना है कि अगर मैं आगे भागते हुए तो इसका मतलब सरकल का सेंटर भी उसी विलासिटी से चल रहा है जिसे हम चल रहे हैं मैं क्या मुलना हूँ अब मुझे चलते हुए एक पार्टिकल सरकल में दिखेगा त्रेन से बाहर के आदमें को वह पार्टिकल सरकल में घुनता और सरकल आगे बढ़ता हुआ दिख रहा होगा सबढ़ जब यह सेच रहे हैं लेकिन आगमी को सरकल आगे चलता है क्यों नहीं चल रहा है क्योंकि जरूर सरकल के संटर का भी वेलासिटी कितना ही है इबाई भी है तो जब हम ग्राउंड से उतरके देखेंगे तो यह कंबाइंड बोशन जैसा हो जाएगा सेंटर अव सरक संटर को अबाउट घूम रहा होगा इसी इभाई वेलासिटी से सरकल में वाला इमोशन हो गया कि आपको रेलिंग याद हो कि संटर का वेलासिटी वी हो और टाइपिकल यह जैसे अगर मैं उनेगा हो गया और सेंटर का वेलासिटी वी हो गया तो यह बात समझ मैं आपको ग्राउंड से उतरके देखोगे तो ट्रांस्मेशन मोशन भी है और रोटेशन मोशन के हिसाब से भी स्पीड क्या मिलेगी पीछे वी तो कॉन्टाक्ट पॉइंट रेस देखेगा तो सेंटर नेश्ट पर दिखेंगे जैसे इस अब्समर्र को सेंटर ने में घूलते हैं वेलासिटी तो बटाई दीच लेका हाँ फड़ा फट्टन लेते हैं तो आप में का भवी यह सरकल में घूम रहा है इवाई बी से तो किसी भी टाइम पर अगर यह थीटा एंगल घूम जाए तो इस मोमेंट पर विलाशिटी इस डिरेक्शन में होगी अगर मैं यहां नाइंटी लिग दू यहां थीटा लिग द में चल रहा है एक भाई भी से मैं आपको अभी बोल रहा हूं विल्आइटी विद्रिस्प्र पूड ऑपजर्वर ना स्टी में विश्चिटि आया वी साइन थीटा वी की जग़े लिग दिया इए बाई और साइन थीटा की जगे साइन साइन उमेगा टी से डाली हम फ्रीज़ से निकाल सकते हैं इसको साइल पर और मपिन ग्वेटा हैं इसको साल परेंगे तो क्यों भीड बाई एंटउ ऐगा ये इसका कंद है मपाल्स सब्सक्राइबे टू laugong Y-axis सब्सक्राइब और एक सेक्सिस का वेलासिटी आया माइनस वी कॉस ओमेगा टी तो इबाव दी कॉस ओमेगा की जगह लिख दिया क्यूब बाइम इंटू टी लेकिन यह देने वेलासिटी आप्साइब बाइब जर्वर है वट प्वजर्वर कुद की दर चल रहा है हाँ यह जो पार्टिकल है यह सर्कल में घूम रहा है हमारे अब्जर्वर के रिस्पेक्ट में तो यह पूछेंगा यह पार्टिकल का व्लासिटी कि तर रहे तो बूलेगा टो इंजुन्शल व्लासिटी है किसी भी मोमेंट पे कुझ लोब टरुजण्शंशर सक्क्ल में कुम रहा हैं तो यह फॉजद्रम के एंस परपेंडिक निकॉन बना दिया और एक्स का लिख डिया को पूछोगे आप अब्जर्वर का विलासिटी और आइड कर दोगे यह हमने सीखा हुआ है कि जो रहां लाइड कर दे तो टोटल विलासिटी विद्रिस्पेक्ट ग्राउन निकालेंगे तो अब्जर्वर का विलासिटी इबाउ बी आई प्राइड करेंगे तो टो दे वाले में ही डूफरेंस आएगा तो एक्स विलासिटी आजएगा इड़ी माइनस इवाउ बीद्र वाली तो फता है और वाई का वाली आजएगा इबाउवा बी साइड ओमेगा टी एड़ी के अगर विलासिटी को डी एक्स बाइटी और डीवाइब डीटी लिख दो तो डीएक्स बाइटी इसको लिख दे तो यह इसको अगर इंटेग्रेट करने में टाइम के साथ तो आगे का इंटेग्रेशन तो इजी है यहाँ पर यह बात है यह पुरेंट स्वभू है इसके लिए हमको कोई भी कुवेशन का लॉर्मल तरीके तो इक यह फासे एक्स आउसीं वहींट करनेग्ए जिससे साईनस अपने आफ जेडरेट होगा लबना रस्ता है तो आप इसको नहीं दूसरे तरीके से इसलिए नहीं करा रहा हूं क्योंकि फिर जादा कंफ्यूजन है हमारा में होता है तो एक बार में कैसे किया गया है उसकी वजह से बनने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड को कर गया जिससे पास वही इनीशल विलासिटी आ गया जिस इनीशल विलासिटी से अब्जर्वर चलना स्टार्ट किया है तो फिर पार्टी हिएशी विल्ड्रा स्टी से और किसी इस पार्टिकल को कि से ब्रेंख में में ग्रोडियों किसी भी पार्टिकल का पॉजिशन टाइम के बाद यहां पहुंच गया तो टाइम टी के बाद अगर यह से धुम रहा है तो उमेगा टी एंगल बनाने पर मुझे कॉस ठीटा साइन ठीटा सारे फंक्शन बैरेटी आ जाएंगे अगर इंटिग्रेट करने का मन नहीं है तो भ सब्सक्राइब करना पड़ेगा इंटिग्रेट करेंगे तो भी इंटिग्रेट करेंगे तो यह हुआ आएगा ठीक है भी इस और एक केस करेंगे आज और इसको समझने की कोशिश करेंगे होता है एक सीवी में दिया है बहुत जबर्दस इफेक्ट है इस पर बेज़िए यही सवाल जेई में आ चुगा है बहुत है अच्छा सवाल है आराम अराम से पढ़ो इस तिन सब्सक्राइब करेंट आई फ्लोस थ्रू पॉजिटिव एक्सिस दिरेक्शन इसके इसके साब से मैगनेटिक फील्ड वर्टिकली अपवर्ड जैसा लग रहा है वर्टिकली अपवर्ड डूटू दचार्ज के अरियर डूटू दिस दचार्ज के एक्स्पिरियंस अन्यक्ट डिफिलेक्शन अलाउन जैड एक्सिस अब मुझे बटाओ अगर करेंट एक्सिस में च तो पॉजिटिव चार्ज पर फोर्ज लगता की की तरफ अब यहां पे बने हुए है अगर आप देख पारें तो बताना एक सर्फिस आपको दिख रहा होगा पीकी वारेस दिखा क्या सर्फिस पीकी वारेस यह सर्फिस का सर्शेस एरिया एंटू डी है क्या यह दिखाई आपको इस सर्फिस का कट्र जिके तरफ तरह थी तरफ का डरेक्शंस आ रहा है तो अगर पॉजिटीव चार्ज होगे इस करिंट करेंट याईर दिख्यटीव चार्ज रहे होते लगता वी वार्युद्व तो उनको उनको से किसेदें लगेगा कि अपोजिट माइनस के देखो आप अगर लेगिटिव चार्ज होगा तो वैसे तो इलेक्ट्रोन ही चलते हो इलेक्ट्रोन ऐसे चल रहे होंगे मतलब थोड़ा दिमाग लगाना अभी आप लोगे न क्योंकि इसमें कोई पॉजिटिव चार्ज नहीं होता केवल कौन से चार्ज होते हैं फ्री इलेक्ट्रोन होते हैं जो चल सकते हैं तो यहां पर फ्री इलेक्ट्रोन इधर की तरफ चल रहे होगे यानिकी नेगिटिव ए तरफ बनाए हूए है इसे लिए फ्री इलेक्ट्रों किस डिरेक्शन में चलते दिखने गेँए मेरेश की तरफ ने एक्ट्रेuireक्शन याना वारे एक्सिस की तरफ तो हुआ नो कि अगर आप वी करेंगे तो इस तरफ जा रहा है लेकिन इलेक्ट्रों कोड कैसा चार्ट होता है वेलासिटी जिस दारेक्शन में है उदर से वी क्रॉस बी का राइट है तो हम की तरफ कर रहा है अब कि तरफ लगेगा जाएंगे तो सारे दरी आएंगे लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि इसमें पॉजिटिव चार्ट तो वैसे ही चल नहीं सकते एक डिरेक्शन में आ रहा है तो पूरा पूरा स्ट्रिप को एक ही तरफ लगता है युद्ट फूरी लग्टरों सोटे वह कहीं बंदे नहीं है तो फूर्स लगाने से फिर ऐसे करके तुमने दख्का दे दिया तो वह सर्फेस की तरफ साइड में मुड़ गया तो सब इलेक्ट्रोंस अगर एंग की तरफ आ जाएंगे तो और की में से कौन सा सर्फेस एफेक्टिवली पॉजिटिवली चार्ज दिखेगा यही पूछा है सवाई में अभी फेर्थ लाइन पड़ रहे है इस विजल्ट इन एकुमिलेशन ऑफ चार्ज कर्यार और सर्फेस पीकी वारेस एंड अपीरियंस ऑफ इक्वालन अपोजिट चार्ज ऑन फेस पीकी वारेस पोटेंशल डिफरेंस अलांग जट एक्स इस दस डेवलप चार्ज कुछ-कुछ बात समझ गया रही है तो सर्फेस पर अगर चार्ज हो जाए तो यह दोनों की बीच में एक नया इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाएगा जो के से एंड की तरफ बनेगा के से एंड वाला जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किसी इलेक्ट्रों को जो आदो बीच के एलक्ट्रॉन होंगों उनको फेर्स मेंसे की तरफ लगाएगा यह अलक्ट्रॉन के की तरफ एल्लक्ट्रिक फील्ड की वज़滋खे से एक्ट्राक्ट्रेएं प्रिवल्ड Siwa एक्ट्रिक फील्ड मेट बाई एक्युमिलेशन ऑफ चार्जेश करेंट इस एफेक्ट को बोलते हैं अगर मोटर वायर में करेंट फ्लो कराओ तो उसमें मोटर वायर की मोटाई के अलाउं यानि कि उसकी विट्थ के अलाउं या तिक्निस के अलाउं अपने आप एक साइड और दूसरा साइड पॉजिटिव ली चार्ज होगा तो बताइए इसमें कौन सा सर्फिस नेगेटिव ली चार्ज होगा सवाल पढ़ते हैं एक मिनट एक सवाल लग रहा इसका गायब हो गया चली कोशिश करते हैं गराट कूँ क्यों कि अधिकि आँ लिए क कंसिडर टी डिफरेंट इनक सिर्प्स एक सवाल गायब हो गया है मैं देखू क्या चाहिए आगे तो नहीं है कि इंग और सवाल एक सवाल और पूचा गया था कि हायर पोटेंचल पे कौन है मया के पूटेंचल प्रकौन यके कि पर पॉजिटिव चार्ज है इसका मतलब चलती हायर से लोर तो के से चल रही तो एक ट्रीक फिल्ड को यह यह शायद पहला पाट था दूसरा पार जिए तो डिफरेंट मेटालिक स्टेप्स वन एंटू मतलब दो अलग अलग सिमिलर डाइग्राम आपको इमाजिन करने है और से माटीरियल दियर मेंस आर सेम विट्सार डबी वन एंड डबी तो थिकनेस आर डीवन एंड डीटू रिस्पेक्टिवली पॉइंट के एंड एंड एं प्लेन है और एंड वाला है ठीक है जन्टर गिवन कररेंट आई फ्लोंइंग थू दिम इन ए गिवन मिटालिक घिवन मेगनेटिक फील स्टेंट भी तक्रेक्ट स्टेटमेंट्मेंट आर इफ डब्लीवन एक्वाल दीवन एक्वाल टू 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 पीटू तू आप देख आर पोटेंशल डिफरेंस बिट्वीन के एन एम पहली बात तो यह कि जो करेंट आई दिया हुआ है वह करेंट आई एक डिफ्ट विलासिटी वीडी के प्रपोर्शनल होगा क्या यह बात समझ गए जितना करेंट आई ज्यादा होगा उसी के हुसाप से बनेगा क्योंकि बोल रहा है करेंट आई गिवन करेंट आई फ्लोइंग तो दोनों का ड्रिफ्ट स्पीड क्या है अब अब कोई चार्ज पाटिकल इलेक्ट्राइन ड्रिफ्ट विलासिटी से चले तो उसके उपर जो मैगनेटिक फोर्स लगेगा क्यों वी बी ऐसा लगेगा इस पॉर्स को हमें एंट उन्टू यहांने इलेक्ट्रिक फीड़ के व्लासिटी इंतो बी ऐसा आगया इतनी बात समझ गए क्या लिए अब टिक्वीक्ली इस होघ् Elise को सब्सटर्केप्लीHeet होगा है किसे एंके बीच में कितना डिस्टेंस है जहां पर पूटेंशल डिफरेंस डेल्टा वी को बोल रहे है इंटू डबली इका वाल्य लिग दिया ड्रिफ्ट विनासिटी इंटू बी और इंटू डबली इस कहानी में कहुं भी दी दी रही आ रहा देखो और इन्फाक्ट किहाने में कहीं अल भी नहीं दिनों आ रहा क्योंकि डिफ्ट वुलासिटी आ है कि यह का फॉर्मुला बना रहे है यह बिलास्टिओ उसमें नं ए्रिया भी आता है वैं क्या क्या करेंगे से नहीं कर रहे करेंगे का फॉर्मीला होता है एंअगर तक है क्या है एस तो औस हो जाएगा लेकिन कर आंट जिस क्रॉस सेक्ष्ष्वन गिलिया का क्या है है योगंडी नी इंटु मरूड़ियो इंटु मौनीयतर कर verw वीडीए का वाल्यू निकालने के लिए वी डी का वाल्यू इसी से उल्टा क्यलकुणेट करें तो वीडीएक्वल टू और आई अपान दी इंटू डबल्यू हो जाएगा बाकी सब कॉन्स्टेंट कर देते हैं दूलो लग रहा हुचा हो यह क्या डब्लीव से डब्लीव केंसल कर दिया तो हमारा जो पुटेंशल डिफरेंस का अंसर है वह आई इंट्य डी अपाउन डी हो गया अब जो आमने केस्टन देखा फाइनली इसमें डब्ली और अब बताओ कुन सा अप्शन सही नगरा है टीक है सब्सक्राइब करेंगे तो वीवन यह नग रहा है क्योंकि देल्टा वी का या यह प्रपोस्यल्ट वन बाल डी आ रहा है तो जहां पे दिवन इकुल टीटू करेंगे तो वीवन एकुल वीवन यह नगरा है पहला अप्शन सही लग रहा है और हमको तो यह चोथा अप्शन भी सही लग रहा है क्या लग रहा है कि यह से कि कि इस वह कि करेंगे कि कही कोई तर्म छूट तो नहींगा यहां तो लिखाए तुम मेटालिक स्ट्रिप्स डिफरेंट हैं डामेंचन एल डब्लीए डी से मैं चार्ड टारियों डेंसिटीज एन वन एंटू है इस प्रिफरेंट मेटालिक स्ट्रिप्स लिख दिया स्ट्रिप वन इस प्लेंगेटिक फिल्ट बीटू बहुत अलाग पहुज़कि वाइड डिरेक्शन वीटू पूटेंशल डिफरेंस के और एंकी बीच में सेम सवाल पूचा है लेकिन अभी करेंट मतलब एंवन एंटू बदल दिया और करेंट से मैं इसा नहीं बुल रहा करेंट आई से करेंट आई का फार्मिला क्या हो जाएगा क्योंकि एरिया आप सेम है दोनों का एल डी और डव सब सेम है तो एन इए वी डी इससे डिफ्ट वेलासिटी आ जाएगा आई अटॉन एए ठीक है फिर इलेक्ट्रिक फील्ड यह बना वो डिफ्ट वेलासिटी इंटू मैगनेटिक फील्ड बन गया और पोटेंशल डिफ कि लिए डिए गया अगया दिफ्क वेलासिटी इंटू बी इंटू दी नहीं डबली डवव शोरी फारी कि जो दोलों के आर में की बीच को डाप है वह मैं कि डबल्यू कि जगे लिख दिया आई अपान और बी इंटु डबल्यू तो ऐसा लग रहा है कि पोटेंशल डिफरेंस का अंसर दी बाइन के प्रपोर्शल आ गया दिख रहा गया कि अगर मैगनेटिक फील सेम है और नमबर नमबर क्यारिया डेंसिटी को एन वन जबन है कि अगरें तो वोल्टेज हास हो जाना मतलब की वी टू इक्वल टू इवन तैल आप्शन साही रहा है यह सब्सक्राइब दूसरा गलत हो गया तीसरा भी सही लग रहा है कि शी लग रहा है गया देखूंग कि यह सब्सक्राइब कर दिया और नंबर इंसिटी से में तो वीवन इक्वल टू वीटू हो जाएगा क्योंकि डरेक्ली प्रपोर्शन आ रहा है कि आपको सवाल की साल्विंग समझ वह आई करेंट से चार्ज का दृफ्ट वेलासिटी निकालो उस ड्रिफ्ट वेलासिटी को मैगनेटिक फिल्ट से मल्टिप्लाइब करो तो वी वाला फोर्स आ जाएगा उस फोर्स को सर्फिस के एंड सर्फिस एम आपको यह हॉल एफेक्ट समझ आए गया कि किसी मोटे वायर में इसे करेंट करेंगा तो मैगनेटिक फिल्ट की वाज़ी से चिपक के चलेगा और दूसरी दिवार खाली चलेगी तो दूसरी दिवार में पॉजिटिव हो जाएगा इगर की द सब्सक्राइब एक सवाल और यह आखरी कर लोते हैं मतलब इसके आगे के दो तीन क्वेस्टेंस और है लेकिन वो तुमको प्रैक्टिस के लिए दे दूगा एक सवाल और मुझे लगए यह डिसका सोना चाहिए यहां पर एक करेंट केरिंग वायर है जिसका जिसमें करेंट आई है और यह यह एक एसा यूट है जिसके दो शरकलर आर्क वाले हैं जिसका सेंटर यही इसी पईंट वहाँ से वायर पास कर रहा है तो यह दी करन्ट करेंग के परपेंड करेंग के पर्पेंडिकुलर रखा है कि फिचा है तो सबताओं तो अंसर जीरो हो जाता कीओ जी यह दिया अगर में लिया और उसमें कि ऐसे नहीं कर रहा है इसमें करेंट फील बनेगा ऐसे डिरेक्षिन से इस पर फोर्स जीरो हो जाएगा और ब्राबर लगेंगे इस पर जीरो इस पर फोडिया उप्ट फोड्र जैसे यहां देखे थम उपर तो यहां मैगनेटिक फिल्ड इखर चलता है इस वायर में करेंगे तो इस वायर में फोर्स अपवर्ड आ जाएगा मैंने इसका रेडियस यहां पर सवाल क्या पूछा है इस पर टॉर्क बताओ आपको यह दिख रहाएगा कि अगर आउट्वर्ड लगे दूसरे पर लगे तो अंदर की तरफ दब होगा और बीसे सी वाला जे सेक्शन है वह बाहर की तरफ होगा सब्सक्राइब करने के लिए करना पड़ता है अब इसमें क्या होती में और भी यूनिफॉर्म होने चाहिए मतलब कि पूरे डाइपोल के उपर मैगनेटिफिल यूनिफॉर्म होना चाहिए इसका एरिया तो हम निकाल सकते हैं इसका इसका मैगनेटिक फिल्ट यूनिफॉर्म नहीं है यह इसा कर दो कि यह करेंट के सामने यह लूट बना हुआ है तो ऐसा कर देते हैं कि इस लूट में यहां से आर डिस्टेंस पर जाके बियार प्रिक्निस का पत्ला इरिया निकाल लेते इससे पत्ला सा डाइपोल मोमेंट बना लेंगे मतलब अगर इस स्ट्रिप का अगर इस स्ट्रिप का निकालके हमने वायर के मैगनेटिक फिल्ट के साथ क्रॉस प्रोड़क किया तो इस स्ट्रिप के अपर टॉर्क आ जाएगा फिर आर्वन से आई पी रोडियोस के लें इंटीग्रेट कर दोगी आंसर आएगा क्योंकि यह जो स्ट्रिप है यह इस प्लेन में अगर मैं बोलू यह अपले स्ट्रिप का डाइपोल मुमेंट का डिरेक्शन क्या है तो यहां फिर नहीं है घ्यान देना इसका वाल्यू से नहीं है नुकिन पर इंजिंचल होने की वज़े से यहां पे डारेक्शन उखार है इदर जाएंगे तो इदर जाएंगे तो पूरा स्ट्रिप इस लिए इसलिए पूरे स्ट्रिप पर ही मैगनेटिक नुए जा सकता क्योंकि नौन यूनिफार्म में एम क्रॉस बी के फार्मले नहीं लगते तो छोटा सेग्मेंट चोटा लिया तो भी मैगनेटिक फिल बदल क्या बजल रही है नहीं क्या किया करेंगे यहां से आर डिस्टिंस पे गए और यहां पर दियार चिकनेस का एच उटा सा सेग्मेंट बनाया यह वियार फिकनेस का यहां से यह PHर्ण का फिल्ट का वाली हमने पता है यहां इसमें करेंट है इसको लेते हैं यहां यहां फिर्स आ गया अब फिर्स का हम डिस्टन्स एक्सिस से लेंगे यह अगर आर है और यहां एंगल थीटा है तो यह डिस्टन्स हो जाएगा आर साइन थीटा इसको को मल्टिप्लाई कर दिया आर इसी को और जा जाए और समया क्वे चैसे कर देंगे और आर टू तक क्योंकि सारे सेगमेंट यह से आप अगया इन वैर पर सीरो था तो इन पर फोर्स की बातें नहीं करेंगा तो हमने एक वायर पर चोटा सेग्मेंट लिया उस पर फोर्स ही का उसी तरफ लग रहा है तो यह इस को ऐसा बाहर की तरफ इसी लाइंग के अबाउड जमाएगा तो यह एक्सेस है इससे परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे एक फोर्स बाहर की तरफ लग रहा है तो इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस आता तो यह पर टॉर्स का टॉर्क आए यह कर जाएगा इस टू से मल्टिप्लाइप लगाई इंटीग्रेट कर दिया पर यह अन्सर आजएगा यह डियार है आजी आए एक बार करना बहुत ही है लेकिन दिखने में अलग दिख रहे हैं यह हमने क्लास में किया हुआ है तो यह नहीं भीजूगा तो ठीक है आज के लास इतना ही करेंगे क्लास भी लाइन डप है बाइबाइब बच्छो